बिहार के पूर्व मंत्री और lalu prasad yadav के बेटे TejPratapyadav इन दिनों बिहार की राजनीति में चर्चाओं का विषय बन चुके हैं। TejPratapyadav लोकसभा चुनाव के मद्देनजर खामोश नजर आए, अपनी बहनों के प्रचार प्रसार में भी दूरी बनाते हुए दिखाई दिए। मीसा भारती जब नामांकन दाखिल करने पहुंची तो उस कार्यक्रम में भी TejPratapyadav अपनी ही पार्टी के ही नेता से भिड़ जाते हैं। TejPratapyadav का व्यक्तिगत स्वरूप अगर जानने की कोशिश की जाए तो कहीं ना कहीं TejPratapyadav गुस्सैल नजर आते हैं, लेकिन इसी स्वभाव की वजह से TejPratapyadav अपनी शादी को लेकर भी चर्चाओं में रहे हैं। TejPratapyadav की शादी चंद्रिका राय की बेटी ऐश्वर्या राय के साथ हुई थी। शादी के बाद ऐश्वर्या राय यादव बन जाती हैं, लेकिन शादी के कुछ ही महीनों बाद जाकर एक बड़ा आरोप ऐश्वर्या यादव लगाती हैं TejPratapyadav उनकी मां राबड़ी देवी और उनकी बहनों पर, यानी कि मीसा भारती सहित तमाम बहनों पर आरोप ऐश्वर्या यादव द्वारा लगाया गया था। मामला उत्पीड़न से जुड़ जाता है, दहेज से जुड़ जाता है। आ, केस राबड़ी देवी और TejPratapyadav के खिलाफ चलता है, दोनों का तलाक भी हो जाता है, लेकिन TejPratapyadav के साथ जो घटना घटी, तलाक हो जाता है, पत्नी अलग हो जाती हैं। इसके बाद TejPratapyadav ने शादी को लेकर कोई भी विचार नहीं बनाया, लेकिन एक पॉडकास्ट में TejPratapyadav से एक बड़ा सवाल पूछा गया कि क्या आप दूसरी शादी के विचार में हैं, तो TejPratapyadav अपनी दूसरी शादी को लेकर साफ तौर पर यह कहते हुए नजर आते हैं कि मेरा अभी ऐसा कोई विचार नहीं है कि मैं दूसरी शादी करूंगा, लेकिन समय का आप कुछ भी नहीं कह सकते हैं। आज समय क्या है और आने वाले समय में वो आपके अनुकूल रहेगा, आपके विपरीत रहेगा, या उस घड़ी में आप क्या फैसला लेंगे, इस बारे में मैं अभी कुछ कह नहीं सकता हूं। लेकिन अगर मैं मौजूदा समय की बात करूं तो मैं दूसरी शादी के बारे में कोई भी विचार नहीं कर रहा हूं। TejPratapyadav ने दूसरी शादी को लेकर तो आ, सिरे से खारिज कर दिया, लेकिन राजनीतिक आ, मुकाम को लेकर भी TejPratapyadav सक्रिय नजर नहीं आए। इस आधार पर कहा जा रहा है कि 2025 में बिहार में विधानसभा चुनाव है, ऐसे में TejPratapyadav चुनावी मैदान में उतरेंगे या फिर नहीं, और क्या शादी को लेकर जो बिहार की राजनीति में TejPratapyadav चर्चाओं का विषय बन चुके हैं, अब इस मुद्दे को लेकर आपको क्या लगता है कि क्या तेज प्रताप यादव को दूसरी शादी करनी चाहिए? क्योंकि पहली शादी को लेकर ये आरोप लगाए गए थे कि एक राजनीतिक एजेंडे को साधने के लिए शादी मजबूरन तेज प्रताप यादव ने की, जिस वजह से ये शादी टिक नहीं पाई। अब आपकी क्या राय इस मुद्दे को लेकर कि दूसरी शादी होनी चाहिए या फिर नहीं, और पहली शादी जो टूटी, तलाक हो गया, उसका आधार अब क्या रह जाता है? इस मुद्दे को लेकर आपकी राय क्या है? कम सेक्शन में जरूर दें अपनी राय। देश और दुनिया की बाकी और तमाम खबरों को देखने के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।